Principles of Systematics module 130, T-test. T-test is used when we are interested to compare the means of two samples. हमने ये देखा कि Z test हम उस वक़्त यूज़ करते हैं जब हमने दो सैंपल्स के मीन्स को कंपेयर करना हो और सैंपल साइज 30 से ज़्यादा हो। T-test हम उस सूरत में अप्लाई करेंगे जब हमारे पास दो सैंपल हों, हम उनके मीन्स को कंपेयर करना चाहते हों और सैंपल साइज 30 या 30 से लेस हो। अब T-test के लिए अजम्पशंस क्या हैं? T-test के लिए डाटा की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो नॉर्मल होनी चाहिए, क्योंकि T-test एक पैरामीट्रिक टेस्ट है। उसके बाद sample should be taken randomly from the population, यानी जिन सैंपल्स को हम कंपेयर करने जा रहे हैं वो सैंपल्स पॉपुलेशन में से रैंडमली सिलेक्ट किए गए हों। उसके अलावा Z test के अंदर हमने देखा था कि स्टैंडर्ड डेविएशन का होना ज़रूरी था Z test के लिए, लेकिन T-test के लिए स्टैंडर्ड डेविएशन का होना ज़रूरी नहीं है। Standard deviation may or may not be given, दोनों सूरतों के अंदर हम T-test अप्लाई कर सकते हैं। अब जो T-test है इसकी दो टाइप्स हैं, एक इंडिपेंडेंट T-test जिसको हम टू सैंपल T-test कहते हैं, और दूसरी जो टाइप है वो पेयर्ड T-test है। अब दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है, हम कहाँ पे two sample T test apply करेंगे और कहाँ पे पेयर्ड T-test अप्लाई करेंगे, इसको हम मुख्तलिफ एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप एक फील्ड में जाते हैं और उस फील्ड में से आप रैंडमली कोई से 10 प्लांट्स सेलेक्ट कर लेते हैं और उनकी हाइट्स मालूम कर लेते हैं। एक महीने के बाद आप दोबारा से उसी फील्ड के अंदर जाते हैं और रैंडमली आप कोई से 10 प्लांट्स सेलेक्ट करते हैं और उनकी हाइट्स भी आप मालूम कर लेते हैं। अब आप दोनों जो सैंपल्स हैं इनके मीन्स को कंपेयर करना चाहते हैं तो इसके लिए कौन सा टेस्ट अप्लाई होगा? इसके लिए two sample T test apply होगा। अब एक और एग्जांपल हम लेते हैं कि आप फील्ड में गए, आपने रैंडमली कोई से 10 पौधे सिलेक्ट किए।
एक महीने के बाद आप दोबारा से फील्ड में गए, आपने रैंडमली कोई से 15 प्लांट सेलेक्ट किए। अब पहले महीने जो आपने 10 पौधे सेलेक्ट किए थे उनका मीन आपने ले लिया और दूसरे महीने जो रैंडमली 15 प्लांट्स आपने सेलेक्ट किए उनका मीन भी आपने ले लिया। अब आप दोनों सैंपल्स के मीन्स को कंपेयर करना चाहते हैं, अभी भी टू सैंपल T-test ही अप्लाई होगा। इसका मतलब यह है कि जो टू सैंपल T-test है इसके लिए सैंपल साइज सेम भी हो सकता है जैसे प्रीवियस केस के अंदर था, और सैंपल साइज फर्क भी हो सकता है, जैसे कि हमने देखा कि पहला सैंपल 10 का था, दूसरा सैंपल 15 का था। अब एक और एग्जांपल हम देखते हैं कि आप फील्ड में जाते हैं और फील्ड में से रैंडमली आप कोई से 15 प्लांट्स सेलेक्ट कर लेते हैं। अब आप दोबारा से उसी फील्ड के अंदर जाते हैं और उसी फील्ड में जाने के बाद एक महीने के बाद आप उन्हीं पौधों का डाटा सेलेक्ट करते हैं जिनका डाटा आपने पहले कलेक्ट किया था, क्योंकि जब आप फर्स्ट टाइम गए थे आपने जब प्लांट्स का डाटा कलेक्ट किया, आपने उनकी टैगिंग कर ली और दोबारा से आप वहीं पे गए और उन्हीं पौधों का डाटा आपने कलेक्ट किया। अब आप जब इन दोनों सैंपल्स के मीन्स को कंपेयर करेंगे तो आप पेयर T-test अप्लाई करेंगे। इसी तरीके से आपके पास 10 पेशेंट्स हैं डायबिटीज के, आपने उनका ग्लूकोज लेवल रिकॉर्ड कर लिया, उसके बाद एक महीना आपने उनको कोई मेडिसिन खिलाई, एक महीना मेडिसिन खिलाने के बाद आपने दोबारा से उनका ग्लूकोज लेवल रिकॉर्ड किया। आप कंपेयर करना चाहते हैं कि इनका जो ग्लूकोज लेवल था मेडिसिन खाने से पहले और मेडिसिन खाने के बाद उसमें स्टैटिस्टिकल डिफरेंस मौजूद है या नहीं है, तो इस सूरत में आप पेयर T-test अप्लाई करेंगे। तो दोनों जो टेस्ट हैं उसमें बेसिक डिफरेंस क्या हुआ कि जो पेयर T-test है, पेयर T-test के लिए एंटिटीज का सेम होना जरूरी है, यानी जिनका डाटा आपने पहले कलेक्ट किया उन्हीं का डाटा आपने बाद में भी कलेक्ट किया, इसमें सैंपल साइज हमेशा बराबर रहता है। जबकि जो टू सैंपल T-test है, टू सैंपल T-test के लिए जो इंडिविजुअल्स जिनका डाटा आपने पहले कलेक्ट किया, जरूरी नहीं है आपने पॉपुलेशन में से उन्हीं को टारगेट किया हो, आप रैंडमली कोई से दूसरे पौधे सेलेक्ट करके उनके मीन्स को पहले वाले जो सैंपल्स हैं उनके मीन से कंपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे एंटिटीज का सेम होना जरूरी नहीं है और उसके अलावा यहाँ पे सैंपल साइज का सेम होना भी जरूरी नहीं है, जबकि पेयर T-test के लिए सैंपल साइज का और एंटिटीज का सेम होना जरूरी है।